हेलो फ्रेंट्स आज हमें एक एगलेस चॉकलेट केक की रसिपी देखते हैं जो सभी को बहुत ही पसंद आता है सबसे पहले इसी बनाने के लिए मैंने आधा कप दही लिया है और इसमें आधा टी स्पून बेकिंग सोड़ा डाल लिया है अब जब यह रियाक्ट हो जाए तब इसमें हम चीनी डालने और अब एक सीव की मदद से हम सारी ड्राइ इंग्रिडियन्स इसमें डालनेंगे और कट इन पूर मेदद से दीरे-दीरे इसे मिक्स करेंगे अब हमें ओयल भी डाल लेना है और एक पिंच नमक और बैनिला एसंस डालने और आदा कप मैने इसमें पानी डालकर एक रिवेल लाइक कंसिस्टेंसी की तरफ बैटर बना लिया है अब एक क्रीस कीवे मोल्ड में मुझे इसे 180 डिक्री सेल्सियस पर माइक्रोव में 30 से 35 मिरिट के लिए बेक करना है बेक हो जाए तब हम एक वाइड रैक पर इसे ठंडा होने दें तब तक हम एक गनाश बना लेते हैं एक कप मिल्क चॉकलेट और आदा कप क्रीम ले और 30 सेकंड्स माइक्रोव कर दें और एक टी स्पून बटर डाल ले अब ये गनाश भी बनकर रैडी है और हमारा कीक भी रैडी है तो आई अब हम असामलिंग करते हैं अब केक को हम दो पार्ट में कट कर लें और शुगर सिरफ से सोग कर लें और अब इस केक पर नीचे और उपर पूरा गनाश से कवर कर दें अब गनाश से कवर करने के बाद हमें इस पर आइसिंग करना है तो बिर्ट्रिंग की एक लेयर लगा दें और अब डेकोरेशन के लिए मैंने एक नोजल लेकर पिंक आइसिंग एक पाइपिंग बैग में भर लिया है अपने मन चाहाँ आप इसमें डेकोरेशन कर ले और आपका ये चॉकलेट केक बनकर बिल्कुल रेडी है देखिए कितना सुंदर केक बना है ये बच्चों को तो ख खास पसंद आने वाला है और ये बहुत ही डिलीशिस बनाए है और ये बहुत ही डिलीशिस बनाए है